जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। समाज में रहने की वजह से हम एक दूसरे से लेन देन भी करते रहते हैं। लेकिन ज्योतिष शास्त्र में ये बताया गया है कि चीज़ों का आपस में लेन देन करते वक्त भी हमें विशेष सावधानी रखनी चाहिए, क्योंकि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें सूर्यास्त के बाद मांगने पर भी किसी को नहीं देना चाहिए। तो आइए जानते हैं वो कौन सी हैं पांच चीज़ें जिन्हें सूर्यास्त के बाद किसी को नहीं देना चाहिए। दोस्तों, इनमें पहला है रुपया पैसा। माँ लक्ष्मी को धन की देवी बताया गया है। सूर्यास्त के बाद या सूर्यास्त के समय अगर कोई व्यक्ति किसी को धन या रुपया देता है तो उसका ये मतलब होता है कि वो व्यक्ति अपने घर से माँ लक्ष्मी को विदा कर रहा है। अगर आप भी ऐसा करते हैं तो इस आदत को तुरंत बदल डालिए, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि माँ लक्ष्मी उस व्यक्ति के घर से विदा हो जाती हैं। दूसरा है दूध। दोस्तों, दूध का संबंध सीधा भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी से माना गया है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्यास्त के बाद यदि किसी को दूध दिया जाता है तो माता लक्ष्मी रूठ जाती हैं और उस घर की बरकत चली जाती है। तीसरा है दही। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार दही का सीधा संबंध शुक्र ग्रह से होता है। दही से व्यक्ति को सुख और वैभव प्राप्त होता है, लेकिन वहीं अगर कोई व्यक्ति सूर्यास्त के बाद या सूर्यास्त के समय किसी को दही देता है तो इससे उस व्यक्ति के जीवन से सुख और वैभव चला जाता है। चौथा है प्याज और लहसुन। दोस्तों, लहसुन और प्याज का संबंध केतु ग्रह को बताया गया है। केतु ग्रह जादू टोना से संबंधित है, इसलिए सूर्यास्त के बाद किसी को भी लहसुन या प्याज नहीं देना चाहिए। पांचवा है हल्दी। ज्योतिष शास्त्र में हल्दी का संबंध गुरु ग्रह से माना गया है, इसलिए सूर्यास्त के बाद किसी को हल्दी देने से व्यक्ति के कुंडली में गुरु कमजोर हो जाता है, जिसकी वजह से व्यक्ति के पास धन और वैभव की कमी हो जाती है और तमाम तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, अगर आप भी सूर्यास्त के समय या सूर्यास्त के बाद ये पांच चीज़ें देते हैं तो ऐसा बिल्कुल ना करें, क्योंकि ऐसा करने से माता लक्ष्मी आपसे रूठ जाएंगी। आपको अपने जीवन में तमाम तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।